हेलो नमस्कार, हमारे चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बिना चैन वाली हाफ पैंट की सिलाई। कुछ व्यूअर्स ने हमें कमेंट किया था कि हमें बिना चैन वाली हाफ पैंट की सिलाई बताइए, तो सो आज की इस वीडियो में हम वही बताने वाले हैं। तो आइए सीख लेते हैं कि एक बिना चैन वाली हाफ पैंट की सिलाई कैसे होती है। इसमें हम आपको Krose Pocket बनाना बताएंगे और इसमें बिना चैन वाली फ्लाई कैसे बनती है वो भी आपको हम इसी वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो हमारे साथ बने रहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा ताकि हमारी आने वाली सिलाई की वीडियो आपको जानकारी सबसे पहले मिल जाए। तो जैसा कि हमने एक हाफ पैंट की कटिंग किया हुआ है, थोड़ा ब्लैक टाइट का ब्लैक ब्लैक में है ये कपड़ा। तो इसमें हमने दो प्लेट पहले से बैठा लिया हुआ है, क्योंकि हमने हर वीडियो में बताता है बताया आया हूँ कि हाफ पैंट आप बनाएं अपने बच्चों के लिए या किसी के लिए भी, भी तो उसमें दो प्लेट ज़रूर लगाएं, क्योंकि प्लेट लगाने से क्या होता है कि लूज रहता है और अच्छे से पहनने में बच्चों को आरामदायक होता है और उन्हें खेलने कूदने में भी कोई दिक्कत नहीं आती है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये जो हमने प्लेट मारा हुआ है, इसमें प्लेट बैठा दिया है हमने दोनों साइड में। ये ये बाहरी साइड में है और ये बाहरी साइड में है। तो इसको अब यहाँ हम थोड़ा सा कच्चा कर देते हैं इसको सिलाई मार के, ताकि ये प्लेट सिलाई में इधर उधर ना हो। तो इसको आप पहले से ऐसा हल्का सा एक कच्चा मार दें। तो आप देख सकते हैं कि हमने ये प्लेट का इधर सिलाई मार के इतना इतना मुंह बंद कर दिया है और आपको भी इसी तरह सिलाई मार लेना है। तो आपको दिख रहा होगा। तो इस तरह से अभी देखिए कि ये इसका मुंह इस साइड में है और इसका मुंह इस साइड में है। तो ये आमने सामने प्लेट रहेगा, प्लेट का जो मुंह होता है साइड में, पॉकेट की साइड में रहेगा। इतना आपको ध्यान रखना है। प्लेट कभी भी चैन की बटन साइड में नहीं रहता है। तो अब इसको आप उल्टा कर लीजिए और आप जहां अगर पॉकेट का निशान लगाए हैं तो यहाँ आप एक कट मार लीजिए हल्का सा, और यहाँ से आपको पॉकेट कितना लगाना है उतना आप नाप कर ले, उसका मेजरमेंट मिला लें। जैसा कि इस पॉकेट का मुँह पाँच इंची हम मतलब खुलेगा इसका मुँह, तो यहाँ साढ़े पाँच पर हम निशान लगाएंगे। तो इस तरह से अगर आपके पास मैचिंग कपड़े हैं तो पॉकेट उससे लगाएंगे तो और अच्छी बात है। अगर नहीं मैचिंग कपड़े हैं तो फिर आप कोई भी अदर कपड़ा का आप पॉकेट लगा सकते हैं। तो इसमें अलग से पट्टी लगाना पड़ेगा और मैचिंग कपड़े में पट्टी नहीं लगाना पड़ता है, ये इतना फ़ायदा रहता है। तो मैचिंग कपड़े अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है, तो हम आपको बताएंगे। तो इसमें जाति कैसे लगाते हैं, तो सबसे पहले हम आपको Krose Pocket लगाना बता देते हैं, इसके बाद हम आपको फ्लाई की जानकारी बताएंगे। तो इस तरह से हमको दो कपड़े लेना है, दो पट्टी निकाल लेना है, लगभग ढाई इंची चौड़ी होनी चाहिए ये पट्टी। तो सबसे पहले इसमें ऐसा हम एक पॉकेट का कपड़ा लेंगे।
और इसको इस तरह से हम इसमें लगाएंगे। इसमें क्योंकि अगर बोन निकालना है आपको तो इसमें इस कपड़े को ऐसा क्रॉस रखना है आपको और इसके ऊपर इस फ्रंट को रखना है। क्योंकि ये उल्टा साइज है, उल्टे साइड में आपको रखना है। तो इस तरह से आप इसको जहाँ से आपका पॉकेट बैठता है उसमें क्रॉस कर लें। तो ऐसे अब इसको यहाँ कपड़े के बरोबर रख करके ऐसा क्रॉस आपको सिलाई कर लेना है। इस तरह से ऐसे आपको सिलाई कर लेना है और इस कपड़े को आपको कटिंग कर देना है। अब इस कपड़े को हमने कटिंग कर ली है। अब ये देखिए, ये कपड़े क्यों लगता है, ये जो पट्टियाँ लग, लगती हैं अलग से क्यों लगती है, ताकि यह कपड़ा आपको पहनने के बाद यह कपड़ा दिखे नहीं कि इसमें कोई अदर कपड़ा लगा हुआ है, क्योंकि ये अंदर हो जाएगा तो जो पॉकेट का मुंह खुलता है उसमें यह कपड़ा पॉकेट वाला नहीं दिखेगा। अगर मैचिंग कपड़े रहता तो कोई बात नहीं रहता, तो, तो फिर दिखता भी नहीं, कोई दिक्कत नहीं होती। तो अब इसको ऐसा चारों बाजू सिलाई मार लीजिए आप, इसको फोल्ड करके इसका जो किनारी है। अब इसको हमने इस तरह सिलाई मार दिया। अब आपको इसको ऐसा उल्टे साइड फोल्ड करना है। ये जो कि सीधा भाग है और ये उल्टा साइड है, तो इसको हम अब यहाँ थोड़ा सा हल्का सा बोन निकाल करके इस पर एक किनारे सिलाई मार देंगे। आपको भी इसी तरह से सिलाई मारना है तो अच्छे से आपका Krose Pocket बन जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि ये हमने सिलाई मार दिया है। अच्छा सा ये बोन, बोन भी दिख रहा है, आप देख सकते हैं, हमने नज़दीक दिखाया आपको। तो ऐसा, ऐसा आप देख सकते हैं, ये बोन थोड़ा सा दिख रहा है। तो चलिए फिर हमको दूसरा कपड़ा लेना है इसी तरह से और इस साइड में लगाना है हमको, ऐसे ऐसा रख करके आपको सिलाई मार देना है फोल्ड करके, जो किनारी, ताकि इसका सूता ना निकले। ऐसे आप इसको सिलाई से अटैच कर दें। अब हमने इसको पॉकेट को दूसरा कपड़ा लगा दिया है। अब इसको हमको Krose Pocket को इस तरह से ऐसा कर लेना है। यहाँ पॉकेट जो है वो बरोबर रखना है। अब ऐसे आपको क्रॉस, Krose Pocket बनेगा। अब यहाँ से क्या करना है कि आपको यहाँ थोड़ा सा डॉक मार, डैक मार देना है, क्योंकि ताकि पॉकेट का मुंह जो है वो मजबूत हो जाए, ताकि खुले नहीं। तो यहाँ अब हम दो तीन बार रिवर्स करेंगे सिलाई ऐसे, और फिर यहाँ से इसको पूरी सिलाई मार देंगे।
अब ये कपड़े जो बाकी के बढ़े हुए कपड़े हैं इसको हम कटिंग कर देंगे। अब ये पॉकेट बैठ गया। अब इसमें क्या करना है, आपको पॉकेट का मुंह बंद कर देना है। तो इसी तरह से आप अब इसको हम इसका पॉकेट का मुंह बंद कर देते हैं। अब हमने इसका मुंह पॉकेट का बंद कर दिया। अब इसको हमको थोड़ा सा यहाँ ऊपर जो है राउंड हल्का सा राउंड कर, कटिंग करना है इस तरह से। ये जो हमने हल्का सा राउंड कर दिया है क्योंकि हाफ पैंट में एक कमर भाग जो है पतला होता है, जो सीट होता है हिप वो ज़्यादा होता है। तो ऐसा अगर राउंड आप थोड़ा सिलाई कटिंग करेंगे तो आपका शेप में हाफ पैंट का जो सिलाई है वो बहुत अच्छे से बैठता है, परफेक्ट हाफ पैंट बन जाता है। तो हमने देखिए आप, हमने एक Krose Pocket लगा दिया है इसमें इस तरह से। अब दूसरा पॉकेट भी इसे आपको बना लेना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने दोनों साइड का पॉकेट बना दिया है इस तरह से। अब इसको आप इसको इसको मिला लें एक बार फिर से, कहीं आपका ये दोनों फ्रंट कम ज़्यादा तो नहीं है। अगर कम ज़्यादा है तो उसको थोड़ा सा कटिंग कर लें बरोबर से, नहीं तो फिर अगर सही सिलाई रहेगी तो घट बढ़ नहीं, छोटा बड़ा नहीं होगा। हमारा दोनों फ्रंट बरोबर सेम है। तो इसमें एक बात का और आप ध्यान रखना है कि जैसे अगर आपका कमर जितना है तो कमर का चौथा भाग ही इसका फ्रंट को तैयार रखना चाहिए। जैसा कि ये अगर ये इसका जो कमर है छब्बीस इंच है तो यहाँ से साढ़े छः इंच तैयार होगा। तो अब यहाँ सिलाई के लिए थोड़ा सा हम सिलाई के लिए छोड़ देंगे, फिर यहाँ भी सिलाई के लिए आधी इंची छोड़ेंगे और साढ़े छः इंची तैयार आएगा। तो इसी हिसाब से आपको इसका कमर का भाग रखना है। अगर आपको थोड़ा सा कपड़ा कम लग रहा है तो फिर ये जो पट ये जो पॉकेट है थोड़ा सा और चौड़ा कर देना कर देंगे तो कमर ये चौड़ा हो जाएगा। तो इसलिए आपको कमर सही से परफेक्ट बैठ जाएगी। अब इसमें हमने दोनों पॉकेट लगा दिए। अब आपको हम इसकी फलाई बताएंगे जो बिना चैन की बनती है। तो आप इसको इसको इस तरह से ऐसा घड़ी कर लेना है, इसको बरोबर मिला लेना है आसन को, और यहाँ इसको बरोबर कर लें थोड़ा सा, और यहाँ आपको एक निशान लगा लेना है आपको इस तरह से। तो जो ये आसन का भाग है यहाँ से अब आप देख सकते हैं, यहाँ से आपको लगभग दो इंची छोड़ना है। दो इंच में आपको यहाँ से निशान लगा लेना है और दोनों साइड में ऐसे निशान लगा लेना है आपको। और अब यहाँ से आपको काज और बटन पट्टी हम बताएंगे। तो सबसे पहले आपको हम फ्लाई की कटिंग बता देते हैं। इसमें चैन में तो दो ही फ्लाई लगती है, तो इसमें आपको तीन फ्लाई लगाना पड़ेगा। तो ये फ्लाई तो इस तरह से आप बनाएंगे, फ्लाई की चौड़ाई कम लगभग लगभग डेढ़ इंची से डेढ़ इंची चौड़ाई होनी चाहिए। तो डेढ़ इंची हमने इसको इस फ्लाई को कटिंग कर लिया ऐसे।
और इसको क्या करेंगे, हल्का सा थोड़ा सा एक साइड हमको राउंड कर देना है ऐसे। अब ये कांच पट्टी हम बना रहे हैं। कांच पट्टी बनाने के लिए जो जिसमें कांच बनेगी और दूसरे में बटन लगेगा। तो फिलहाल इसमें हम एक सिलाई मार देते हैं किनारी पे। अब इसको हमने डबल करके एक किनारी सिलाई मार दी है। यहाँ हल्का सा राउंड है, आप देख सकते हैं ये जो राउंड भाग है इसी तरह से आपको बनाना है। ये डबल कपड़ा है, आप देख सकते हैं। तो हमने यहाँ एक किनारी सिलाई मार दिया है। अब दूसरा एक फलाई हमको और लेना है और इसी तरह से। तो आप देख सकते हैं कि हमने एक फलाई और लिया है, ये अलग अलग कपड़ा अलग अलग है। तो इसको हमको क्या करना है, सबसे पहले जो राउंड वाला भाग है हमको इसी पर एक सिलाई मारना है इस तरह से। अब आपको पूरा राउंड नहीं करना है, थोड़ा सा यहाँ मुंह खुला रखना चाहिए। अब इसको क्या करेंगे, आपको इसको हम नाखून से ऐसा बैठा देंगे और इसको पलटी कर देंगे। पलटी करने के बाद में ऊपर से ये किनारी सिलाई हमको और मार देना है इस तरह से, ऐसे आपको, ताकि यह किनारी सिलाई मारेंगे तो यह सिलाई बैठ जाएगी अच्छे से, फ्लाई आपका बन जाएगा। तो इसको हमने किनारी सिलाई मार दी। अब ये क्या है कि इसको हम बटन पट्टी बनाएंगे। तो बटन पट्टी बनाने के लिए आपको हमेशा आपको याद रखना है कि जो बटन पट्टी होती है वो दाहिने साइड होता है और जो कांच पट्टी होता है वो बाएं साइड में होता है। तो सबसे पहले हम इसको दाहिने साइड वाले में बटन पट्टी बना देते हैं। अब आपको देख आप देख सकते हैं हमने जो निशान लगाया हुआ है यहीं से हमको फ्लाई को, ये जो दूसरा फ्लाई है, ये राउंड वाला फ्लाई है, सिंगल वाला, तो इसको हमको यहीं से लगाना है। ऊपर आपको फ्लाई नहीं रखना है ज़्यादा बड़ा, जो जो फ्लाई आपका बढ़ता है उसको ऊपर बढ़ने दीजिए। अगर बड़ा बना हुआ है तो थोड़ा ऊपर बढ़ जाएगा, चलेगा, ऊपर कटिंग हो जाएगा। नीचे अगर आप बढ़ाएंगे तो दिक्कत होगी सिलाई करने में। तो जहाँ से हमने निशान लगाया है यहीं से हमको इसको अटैच कर लेना है। इसको अब इस तरह से आप सिलाई मार देते हैं और इसको नाखून से ऐसे बैठा लें। अब इसको अब इसको क्या करना है, ऐसे अब इसको यहाँ से हल्का सा फोल्ड करना है ताकि ये जो जो सिलाई है इसको अंदर करके ऊपर से फोल्ड करके इस तरह से ऊपर से एक किनारी सिलाई आपको और मार देना है।
अब आप देख सकते हैं कि जो फ्लाई बढ़ी थी हमने ऊपर कटिंग कर दिया। अब इसको हमने इस तरह से सिलाई मार दिया। आप देख सकते हैं ये जो है ये दाहिने साइड का है, ये बटन पट्टी हो गया। अब आपको हम कांच पट्टी बनाएंगे। देखिए हमने बाएं साइड वाला फ्रंट लिया हुआ है। अब यहाँ भी हम आपको दिखा दें, ये जो निशान लगाया हुआ है यहाँ से निशान है ये। अब इसमें सबसे पहले क्या करना है, जो हमने आपको बताया था, ये जो हमने डबल पट्टी सिलाई मारा था, ये ये फ्लाई ये है और एक सिंगल फ्लाई और लेना है। और आपको इसमें सीधे साइड से यही निशान से आपको इस पट्टी को और अटैच करना है सिलाई मारकर, ऐसे इस तरह से। और आपको ऊपर से फिर किनारे सिलाई मारना है, इसको ऐसा नाखून से मार करके फिर इसमें यहाँ सिलाई मार देना है, ये किनारे सिलाई। अब जो ऊपर बढ़ा हुआ है उसको कटिंग कर दें, धागे को अच्छी तरह कटिंग कर दें। इसको क्या करना है आप, अब हमने इसको उल्टा कर लिया है। आप देख सकते हैं ये जो हमने ज्वाइंट किया है फ्लाई, ये सिलाई दिख रही है। तो ये जो हमने दूसरा फ्लाई रखा है, ये कांच वाली फ्लाई, तो इसको हमको इसी पर निशान लगा रखना है। ये जो सिलाई है आप देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा, ये हमने निशान लगा कर दिखा रहे हैं। थोड़ा कपड़ा ब्लैक है इसलिए आपको शायद बरोबर नहीं दिख रहा होगा। ये जो सिलाई है ये फ्लाई इसी के ऊपर रखना है ऐसा उल्टे साइड में, ताकि ये सिलाई के अंदर अंदर नहीं जाना चाहिए फ्लाई, आपकी सिलाई के बरोबर ही रहना चाहिए ये फ्लाई। अब इसको जो नीचे वाला जो फ्लाई है इसी के बरोबर से हम इस पर सिलाई मारेंगे राउंड से ऐसे। अभी आपको देख दिख रहा होगा। तो इसी तरह से इसी तरह से हमने इसको राउंड सिलाई मार दिया। आप देख सकते हैं इस तरह से कपड़े को बाकी कटिंग कर दें और यहाँ ऊपर जो बढ़ रहा है वो भी कटिंग कर दें। अब आप देख सकते हैं कि अब इसको हम क्या करना है, इसको ऐसे नाखून मार लेना है। अब इसको पलटी कर लेना है आपको, पलटी करके इस तरह से ऐसे बैठा लेना है। अब इसको आपको इस तरह से बैठा लेना है। अब ये जो फोल्ड वाला कपड़ा है इसको आप नाखून से इसको भी बैठाना है आपको, ताकि ये फ्लाई बाहर साइड में ना दिखे। अब इसको थोड़ा सा पीछे कर करके आपको सीधा ऐसा राउंड सिलाई मार लेना है। आपको दिख रहा होगा। तो इस तरह से, ताकि ये बाहर उस साइड न दिखे फ्लाई, आपको थोड़ा पीछे करके सिलाई चलाएंगे तो अच्छी बात रहेगी। ऐसे अब इसको हमने सिलाई अटैच कर दिया। अब आप देख सकते हैं कि ये सिलाई ऐसे जब आप साइड आसन जॉइंट करेंगे तो ऐसे सिलाई आएगा। ये आपको दिख रहा होगा कि देखिए अब कितने अच्छे से राउंड से सिलाई बैठ गई है, ये आप देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा। और अब ये देखिए दो फल, दो यहाँ दो दो फलाइयाँ हैं। अब जो इसमें अंदर वाली सिलाई हो अंदर हो गई, बाहर से आपको फ्रेश दिख रहा है, यहाँ कोई टाँके के कोई सूत नहीं निकलेगा। तो अब इसमें जो काज लगेगा, काज जो, जो होगा इस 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 भाग में होगा, तो ये ऊपर से आपको नहीं दिखेगा। तो काज अंदर हो जाएगा और इसका मुंह बंद कर दीजिए। अब साइड और आपको बैग में साइड जोड़ लेना है। बाकी हमने पूरी हाफ पैंट की सिलाई अपने चैनल पे बना कर अपलोड किया है, आप वहां से भी सीख सकते हैं। इसका कटिंग का भी वीडियो हमने बना अपलोड किया हुआ है, वहां से भी आप सीख सकते हैं। तो ये थी आज की हाफ पैंट में Krose Pocket बनाने की और बटन फ्लाई बनाने की जानकारी। तो, तो मुझे यकीन है कि आपको बटन फ्लाई बनाना आ गया होगा। आप देख सकते हैं कि ये जो पट्टी।